Hello my dear student, welcome back to my YouTube channel Mathematics Aasaan Hai By Mahendra Sir. तो आज हम कंटिन्यू कर रहे हैं 12th commerce mathematics and statistics का Practical Book Solution. तो आज हम प्रैक्टिकल नंबर 18 that is Poisson Distribution solve करने वाले हैं। तो वीडियो लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड तक वीडियो जरूर देखना। तो चलो मैं देखो स्टार्ट करता हूँ प्रैक्टिकल नंबर 18 Poisson Distribution. तो सबसे पहले ए पार्ट हम सॉल्व करेंगे। देखो क्वेश्चन नंबर 1 आपको दिया है गिवन एक्स फॉलोज, हाँ ये लिखा है पॉइसन, पी मतलब पॉइसन होता है। Random variable x follows Poisson distribution with parameter, हाँ इसे हम पैरामीटर बोलते हैं, इसको एम से भी लिखते हैं हम लोग। आइदर you से पैरामीटर या उसे बोलो आप एम बोलो, या तो फिर हम उसे मीन या उसे एवरेज भी आप बोल सकते हो। तो यहाँ पर m का वैल्यू हाफ है, यानी कि मीन का वैल्यू हाफ यहाँ पे दिया हुआ है। Therefore PMF of x, तो PMF of random variable x is given by formula होता है P of x equal to e raise to minus m into m raise to x upon x factorial. ये फॉर्मूला है where m is the parameter और you can say mean और एवरेज। एक्स का वैल्यू 0 से स्टार्ट होता है, 0 1 2 3 4 लाइक that, okay. तो अब देखो यहाँ पे लिखा है therefore probability x equal to 3। तो अगर आपको probability x equal to 3 निकालना है तो सिंपली आपको x का वैल्यू 3 पुट करना है और जो आपको m का वैल्यू हाफ दिया है वो आपको पुट करना है। तो क्या हो जाएगा देखो आपका ये e raise to minus m का वैल्यू हाफ है तो e raise to minus half into m का वैल्यू हाफ है, हाफ रेस टू एक्स यानी कि half raise to 3 upon x factorial यानी कि 3 फैक्टोरियल। तो इसे सिंप्लीफाई करेंगे, e raise to minus half इसका वैल्यू आपको ऑलवेज दिया रहेगा एग्जाम में, यानी कि क्वेश्चन पेपर में दिया रहेगा। तो e raise to minus half का वैल्यू दिया है 0.6065, ठीक है, into half raise to 3 है तो वन अपॉन टू का क्यूब करोगे तो आपको वन बाई एट मिलेगा, divide by 3 factorial, 3 into two into one होता है यानी कि ये 6 हो जाएगा। तो अगर आप इसका सिंप्लीफिकेशन करोगे यानी कि 0.6065 से 8 को से यानी कि 0.6065 को 8 से डिवाइड करोगे, जो आंसर आएगा अगेन अगर आप उसे 3 इंटू टू सिक्स से डिवाइड करोगे तो आपको अप्रॉक्सीमेट वैल्यू मिलेगा 0.01263। तो probability x equal to 3 कितना हो गया 0.01263। आप कैलकुलेशन करके चेक कर लो। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 2 आपको दिया है। क्वेश्चन नंबर 2 में गिवन क्या है, मीन। मीन का मतलब होता है एम, तो आपको यहाँ पर दिया है पैरामीटर का वैल्यू 1.5 दिया है। फिर यहाँ पे लिखा है देयरफॉर the PMF यानी कि probability mass function of random variable x is, formula पता है आपको Poisson Distribution का, probability capital X equal to e raise to minus m into m raise to x upon x factorial. ये फॉर्मूला है PMF of a random variable x in case of Poisson distribution. और एक्स का वैल्यू क्या दिया है 0 1 2 3 4 अप टू एन तक रहेगा ये।
तो फर्स्ट पार्ट है probability x equal to zero निकालना है। तो सिंपली आपको क्या करना है, ये फॉर्मूले में x का वैल्यू ज़ीरो पुट करना है और m का वैल्यू जो दिया है 1.5 वो आपको पुट करना है। तो ये हो जाएगा e raise to minus one point five into one point five raise to zero upon zero factorial. तो 1.5 raise to zero, anything raise to zero one होता है और ज़ीरो फैक्टोरियल ये भी वन होता है, तो क्या बचेगा e raise to minus one point five बचेगा। और e raise to minus one point five का वैल्यू आपको क्वेश्चन पेपर में दिया रहेगा, इसका वैल्यू होता है zero point two two three one. तो ये देखो फर्स्ट आपका पार्ट सॉल्व हो गया। अब सेकंड देखो यहाँ पे क्या पूछ रहा है, probability x greater than और इक्वल टू थ्री। तो probability x greater than और इक्वल टू थ्री अगर आप डायरेक्ट सॉल्व करोगे तो रैंडम वेरिएबल x का वैल्यू बहुत सारा आएगा, इनफाइनाइट वैल्यू आएगा, three four five six seven eight nine ten. तो सबका प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट करके उसे ऐड करना बहुत डिफिकल्ट होगा। तो ये टाइप के क्वेश्चन में हम मोर देन और इक्वल टू प्रोबेबिलिटी को हम लेस देन में कन्वर्ट करते हैं, उसे बोलते हैं हम लोग कॉम्प्लीमेंट्री प्रोबेबिलिटी, ठीक है। तो probability x greater than और इक्वल टू थ्री सेम हो जाएगा, वन माइनस इसका आपको अपोजिट लिखना है। तो x more than और इक्वल टू थ्री का अपोजिट क्या आएगा, x less than थ्री आएगा। So probability x greater than और equal to three will be same as one minus probability x less than three. तो ये हो जाएगा वन माइनस, अब x लेस देन थ्री तो रैंडम वेरिएबल x का वैल्यू लेस देन थ्री मतलब क्या आएगा, जीरो से स्टार्ट होता है ना, जीरो वन टू आएगा। तो जीरो वन टू तीनों का प्रोबेबिलिटी हमें ऐड करना होगा। तो ये हो गया देखो आपका one minus probability x equal to zero plus probability x equal to one plus probability x equal to two. तो ये हो जाएगा वन माइनस। अब आपको अगर probability x equal to zero निकालना है तो x का वैल्यू ज़ीरो आप यहाँ पे पी एम एफ में सब्सटीट्यूट कर दो, m का वैल्यू पता है वन पॉइंट फाइव, क्या हो जाएगा देखो e raise to minus one point five into one point five raise to zero upon zero factorial. फिर देखो यहाँ पे प्लस, ये जीरो फैक्टोरियल है, डॉट रहेगा यहाँ पे, देन प्लस देखो same way probability x equal to one निकालना है तो x का वैल्यू वन आप यहाँ पर पुट करोगे, m का वैल्यू वन पॉइंट फाइव मालूम है, तो ये हो जाएगा e raise to minus one point five into one point five raise to one upon one factorial plus same way probability x equal to two, तो ये हो जाएगा e raise to minus one point five into one point five raise to two upon two factorial. Just आपको सिंप्लीफाई करना है। E raise to minus one point five का वैल्यू आपको ऑलवेज दिया रहेगा क्वेश्चन पेपर में, इसका वैल्यू होता है zero point two two three one into one point five raise to zero, anything raise to zero one हो जाएगा तो इंटू वन नहीं लिखा है, अपॉन जीरो फैक्टोरियल का वैल्यू भी वन होता है तो अपॉन वन मीनिंगलेस होगा। That's why e raise to minus one point five का यहाँ पे सिर्फ वैल्यू लिखा हुआ है। प्लस देखो E raise to minus one point five का value zero point two two three one into one point five upon one factorial का वैल्यू वन होता है, ठीक है। फिर plus e raise to minus one point five का value same thing zero point two two three one into one point five का square upon two factorial is two into यानी कि टू आएगा। अब जस्ट कैलकुलेशन है तो वन माइनस देखो zero point two two three one as it is रहेगा, zero point two two three one into one point five करोगे तो आपको क्या मिलेगा, zero point three three four six five मिलेगा। फिर प्लस यहाँ पर देखो zero point two two three one into one point five का स्क्वायर है, जो आंसर आएगा टू से डिवाइड किया तो आपको मिलेगा zero point two five zero nine eight seven five. तो अगर आप ये पूरा ब्रैकेट के टर्म्स को ऐड करोगे तो आपको मिलेगा zero point eight zero eight seven three seven five. मैंने यहाँ पर डेसिमल के बाद देखो कितना लिखा है, सेवन डिजिट लिखा हुआ है। अगर आपने डेसिमल के बाद फोर डिजिट लिखा तो भी अलाउड है, चलेगा, वो इतना लेंदी आपको नहीं चाहिए। तो one minus zero point eight zero eight seven three seven five करेंगे तो आपको फाइनल आंसर मिलेगा zero point one nine one two six two five. अगर आपने zero point one nine one two लिखा यहाँ तक तो भी वो करेक्ट है। तो ये देखो हमने क्वेश्चन सॉल्व कर दिया। नाउ देखो अभी हम बी पार्ट सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन है first one, if x has a Poisson distribution with parameter m दिया है and if probability x equal to two is equal to probability x equal to three, find probability x greater than और इक्वल टू टू। और आपको गिवन थिंग क्या दिया है, e raise to minus three का वैल्यू दिया है इन्होंने zero point zero four nine seven. तो मैं गिवन थिंग से स्टार्ट करता हूँ। आपको क्या लिखा है यहाँ पर देखो, सिंस आपको दिया है x follows Poisson distribution with parameter आपको दिया हुआ है यहाँ पर m, ठीक है। आप देखो यहाँ पे क्या लिखा है, आपको एक गिवन इन्फॉर्मेशन दिया है, हमें यहाँ पर दिया हुआ है since probability x equal to two this is equal to probability x equal to आपको थ्री दिया हुआ है। देखो पॉइसन डिस्ट्रीब्यूशन का पीएमएफ आपको मालूम है, हम लिखते हैं probability capital X equal to small x is equal to होता है e raise to minus m into m raise to x divide by x factorial, ये फॉर्मूला होता है। अब देखो probability x equal to two दिया है तो मैं यहाँ पर probability x equal to two लिखता हूँ, तो ये हो जाएगा e raise to minus m का वैल्यू आपको पता नहीं है तो e raise to minus m into m raise to x का वैल्यू मालूम है टू, और ये डिवाइड बाई क्या आएगा आपका टू फैक्टोरियल। ये हो गया probability x equal to two. अब हम probability x equal to three निकालेंगे, मैं लिखता हूँ probability x equal to three, ये हो जाएगा e raise to minus m into m raise to three divide by देखो हो जाएगा ये थ्री फैक्टोरियल। अब गिवन थिंग क्या दिया है आपको, सिंस यहाँ पे लिखा है probability x equal to two this is same as probability x equal to देखो यहाँ पर थ्री लिखा हुआ है, ठीक है। तो probability x equal to two हमने यहाँ पे निकाला है, तो यहाँ पे लिख दो आप e raise to minus m into देखो ये एम स्क्वायर डिवाइड बाय ये टू फैक्टोरियल है, तो टू फैक्टोरियल को हम टू इंटू वन लिखते हैं, this is equal to.
Probability x equal to three, तो ये हो जाएगा e raise to minus m into देखो यहाँ पर m raise to three divide by three factorial means three into two into one. अब बोथ साइड देखो आपका e raise to minus m, e raise to minus m cancel हो जाएगा, ठीक है। ये टू इंटू वन और ये टू इंटू वन भी कैंसिल हो जाएगा। बच क्या रहा है देखो आपका यहाँ पर m square is equal to यहाँ पर m raise to three divide by देखो यहाँ पर थ्री बच रहा है, राइट। तो हम ये एम स्क्वायर को भी कैंसिल कर सकते हैं, आप ऐसे लिख सकते हो three m square is equal to यहाँ पर क्या आएगा, एम क्यूब आएगा। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं three is equal to m cube upon ये क्या हो जाएगा, एम स्क्वायर कैंसिल होगा, तो आपको क्या बचेगा, थ्री इक्वल टू एम बचेगा। तो आपको एम का वैल्यू देखो यहाँ से थ्री मिल गया। इतना क्लियर हो गया रहेगा। अब क्या पूछ रहा है देखो यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि find probability x greater than और इक्वल टू टू। तो अब हम फाइंड आउट करेंगे प्रोबेबिलिटी देखो यहाँ पर x greater than और इक्वल टू टू, तो probability x greater than और equal to two is same as होता है one minus probability x less than two होता है, सेम थिंग ये। तो ये हो जाएगा आपका one minus probability x less than two, तो रैंडम वेरिएबल x का वैल्यू टू से कम, तो टू से कम मतलब वो ज़ीरो और वन होगा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे probability x equal to zero और probability x equal to one और आएगा, तो एडिशन होता है। So this is equal to one minus probability x equal to zero, P M F आपको पता ही है, पुट कर दो फॉर्मूले में, तो ये हो जाएगा e raise to minus m, m का वैल्यू अपने को पता है थ्री, तो e raise to minus m into m raise to x यानी कि थ्री रेज टू एक्स का वैल्यू कितना आएगा zero divide by x factorial plus probability x equal to one, तो e raise to minus m, e raise to minus m का वैल्यू थ्री है, एम रेज टू एक्स तो three raise to one divide by यहाँ पर क्या आएगा वन फैक्टोरियल। जस्ट फॉर्मूला हमने यूज़ किया है पी एम एफ का। So this is equal to one minus e raise to minus three common ले सकते हैं दोनों ब्रैकेट में, तो e raise to minus three common ले लो, ब्रैकेट में क्या बचेगा three raise to zero, anything raise to zero is one upon zero factorial, ये वैल्यू भी वन होता है, प्लस देखो e raise to minus three common गया है, थ्री का पावर वन तो ये तो थ्री आएगा, divide by one factorial one होता है। So this is equal to one minus e raise to minus three का वैल्यू दिया है क्वेश्चन में, देखो यहाँ पर e raise to minus three का वैल्यू है zero point zero four nine seven, लिख दो यहाँ पर zero point zero four nine seven और इंटू देखो ब्रैकेट वन प्लस थ्री मालूम है कितना आएगा आपको फोर आएगा। So this is equal to one minus multiply कर दो, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट आएगा, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स और ये एट देखो हो जाएगा, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन थ्री कितना हो जाएगा नाइनटीन, फोर जीरो जीरो तो वन हो जाएगा और ये zero point.
तो ये हो जाएगा one minus zero point one nine eight eight, subtract करेंगे इसे तो one minus zero point one nine eight eight करेंगे तो zero point eight zero one two आएगा। हाँ, तो लिख दो zero point eight zero one two, ये आपका फाइनल आंसर है। तो क्वेश्चन क्या पूछा था, क्वेश्चन आपको पूछा था find probability x greater than और equal to two. So probability x greater than और इक्वल टू टू कितना मिला आपको, zero point eight zero one two. हमारा सम ये सॉल्व हो गया। नाउ सी क्वेश्चन नंबर टू देखो आपको दिया है। क्वेश्चन नंबर टू है if x has a Poisson distribution with variance आपको टू दिया हुआ है, ठीक है। फाइंड फर्स्ट बोल रहा है probability x equal to four, तो सॉल्व करते हैं हम लोग। आपको वेरिएंस का वैल्यू टू दिया है। देखो क्वेश्चन में क्या लिखा है, x follows Poisson distribution with parameter क्या होता है, एम होता है, ये तो आपको पता है, विथ पैरामीटर एम। और आपको ये पता होना चाहिए कि in case of Poisson distribution mean equal to variance equal to parameter होता है। देखो since mean is equal to होता है वेरिएंस, ठीक है, mean equal to variance equal to parameter होता है। This is in case of Poisson distribution. तो यहाँ पर जो वेरिएंस आपको दिया है ना टू, सो देयरफॉर आपको एम का वैल्यू कितना है, टू आपको दिया हुआ है, ठीक है। वेरिएंस आपको दिया है, that means mean दिया है या हम बोलेंगे उसे पैरामीटर आपको दिया हुआ है, तो एम का वैल्यू टू हो गया। देयरफॉर अब हम रैंडम वेरिएबल एक्स का पीएमएफ लिख सकते हैं, प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन। तो ये हो जाएगा आपका therefore write down probability capital X equal to small x equal to e raise to minus m into m raise to x divide by x factorial. ये पीएमएफ का फॉर्मूला हो गया। अब देखो फर्स्ट क्वेश्चन आपको क्या पूछ रहा है, फर्स्ट पूछ रहा है probability x equal to four, तो ये हो जाएगा देखो आपका e raise to minus m का वैल्यू दिया है, e raise to minus m का वैल्यू टू दिया है तो टू लिख दिया हमने, इंटू देखो यहाँ पर क्या आएगा, एम का वैल्यू टू है, टू रेज टू एक्स का वैल्यू कितना है, फोर है, डिवाइड बाय क्या आएगा एक्स फैक्टोरियल, यानी कि ये two factorial, sorry divide by x factorial मतलब क्या आएगा ये फोर फैक्टोरियल आएगा। सॉल्व करना है, so this is equal to हाँ e raise to minus two का वैल्यू भी दिया है, e raise to minus two का वैल्यू है zero point one three five three, तो लिख दो यहाँ पर zero point one three five three, then multiplied by हाँ टू रेज टू फोर है तो टू रेज टू फोर कितना आएगा, two into two into two four times तो सिक्सटीन मिलेगा हमें, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया सिक्सटीन और फिर ये देखो डिवाइड बाय आपका फोर फैक्टोरियल, तो four factorial is four into three into two into one होता है। कैंसिलेशन करूँगा मैं, फोर फोर वन ज़ा और ये फोर फोर ज़ा हो जाएगा, ठीक है ना, फोर वन ज़ा फोर फोर ज़ा, फिर देखो आपका ये टू टू ज़ा हो जाएगा। दिस कितना आता है, so this is equal to zero point one three five three into two करता हूँ मैं, सो टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फाइव ज़ा टेन, और देखो ये टू थ्री ज़ा सिक्स वन सेवन हो जाएगा और ये टू वन ज़ा टू हो जाएगा, Zero point two seven zero six आपको डिवाइड बाई थ्री आएगा। So this is equal to zero point three nine हाँ, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन और फिर ये ज़ीरो और ये थ्री टू ज़ा, ये आपका आंसर आएगा zero point zero nine zero two. तो हमें क्या मिला, probability x is equal to four मिल गया है zero point zero nine zero two. First part तो सॉल्व हो गया। आप सेकंड सब क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पे क्या दिया है। सेकंड सब क्वेश्चन है probability x less than और equal to four. Probability x less than और इक्वल टू फोर का मीनिंग होता है कि x का वैल्यू फोर और फोर से कम है, यानी कि x का वैल्यू zero one two three four रहेगा। So this will be equal to probability x equal to zero plus देखो आपका probability x equal to one plus probability x equal to two plus देखो ये probability x equal to three. अब हम सब जगह पर ये पी एम एफ का फॉर्मूला यूज़ करेंगे, देखते क्या होता है। E raise to minus m, m का वैल्यू पता है आपको, e raise to minus m, m का वैल्यू टू है, e raise to minus m, m raise to x का वैल्यू जीरो है, divide by zero factorial plus e raise to minus m, m raise to x का value one divide by one factorial. Then यहाँ पर देखो plus e raise to minus two into two raise to two divide by आएगा two factorial plus e raise to minus two, फिर यहाँ पर देखो आपका आएगा two raise to three divide by यहाँ पे लिखोगे आप थ्री फैक्टोरियल। जस्ट फार्मूला हमने यूज़ किया है। So this is equal to e raise to minus two सब जगह पे कॉमन है, तो मैं e raise to minus two each term में कॉमन लूँगा। Anything raise to zero is one upon zero factorial is one, फिर plus two raise to one is two upon one factorial is one plus two raise to two कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, और टू फैक्टोरियल कितना होता है, टू होता है, तो ये हो जाएगा आपका फोर। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ four divide by two factorial is two, फिर plus two raise to three, so two into two into two three times eight हो जाएगा। ये लिखोगे आप एट अपॉन थ्री फैक्टोरियल, तो three into two into one, तो ये हो जाता है आपका सिक्स थ्री फैक्टोरियल। देखते कितना आता है। E raise to minus two का वैल्यू पता है, e raise to minus two का वैल्यू है zero point one three five three, तो zero point one three five three multiplied by देखो ब्रैकेट कितना आएगा, ये ये हो जाएगा आपका वन, तो लिख दिया वन प्लस ये तो टू है प्लस फोर अपॉन टू ये भी टू आएगा प्लस एट अपॉन सिक्स को रिड्यूस कर सकते हैं हम लोग, तो टू फोर ज़ा और ये टू थ्री ज़ा फोर बाई थ्री आएगा। ठीक है, देखते क्या मिल रहा है। So this is zero point one three five three multiplied by two plus two कितना आएगा फोर, फोर प्लस वन कितना हो जाएगा फाइव, तो ये five plus four by three आएगा। दिस इज ब्रैकेट में फाइव प्लस फोर बाई थ्री। आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हो, तो zero point one three five three multiplied by five three ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन प्लस फोर करोगे तो ये देखो आपका नाइनटीन बाई थ्री आएगा।
देखते सिंप्लीफाई करें कितना आंसर आता है। इसका सिंप्लीफिकेशन करोगे 0.1353 को 3 से डिवाइड करोगे, जो आंसर आएगा उसे 19 से मल्टीप्लाई करो तो आपको फाइनल आंसर मिलेगा 0.8569। हाँ, तो आप लिखोगे 0.8569। देखो मैंने यहाँ पे एक सिंपल सा मिस्टेक किया हुआ है। Probability x less than और इक्वल टू 4 है, that means probability x equal to 0 plus probability x equal to 1 plus probability x equal to 2 plus probability x equal to 3 as well as probability x equal to 4 भी आएगा, बिकॉज यहाँ पर इक्वल टू 4 दिया है, तो आपको यहाँ पर ऐड करना पड़ेगा प्रोबेबिलिटी x इक्वल टू 4, ठीक है। और प्रोबेबिलिटी x इक्वल टू 4 देखो हमने ऑलरेडी यहाँ पर निकाला हुआ है 0.0902 प्रोबेबिलिटी x इक्वल टू 4, तो आप यहाँ पर डायरेक्ट इसका वैल्यू लिख सकते हो 0.0902, मैंने यहाँ से लिखा, ठीक है। तो यहाँ पे सब ऐड होते जाएगा आपका 0.09 और ये 02, यहाँ पर भी देखो आपका प्लस 0.0902, इतना करेक्शन कर लो आप, यहाँ भी ऐड कर दो 0.0902, तो इसे ऐड करेंगे तो हमें फाइनल आंसर कितना मिलेगा 0.8569 प्लस 0.0902, तो आपको आंसर मिलेगा 0.9471, हाँ 0.9471, ये आपका फाइनल आंसर है। क्वेश्चन नंबर 3 में आपको दिया है in a span of 50 days there are 10 accident. तो ये आउट ऑफ 50 डेज में कितना हो रहा है, 10 एक्सीडेंट हो रहा है, तो कितना हो जाएगा ये 10 बाई 50, तो 1 बाई 5 का एवरेज आएगा, that is called as the mean. And Poisson distribution में मीन को हम लोग एम भी बोलते हैं, पैरामीटर बोलते हैं। क्वेश्चन में आपको दिया है कि number of accident follows Poisson distribution, तो हमने यहाँ पे लिया let x be the number of accident which follows the Poisson distribution. तो यहाँ पर देखो लिखा है x follows Poisson distribution with m equal to 1 by 5, ठीक है। तो x follows Poisson with m equal to 1 by 5 को हम 0.2 भी लिख सकते हैं। और आपको देखो गिवन थिंग है e raise to minus zero point two का वैल्यू दिया है 0.3187। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है कि find the probability that there will be 3 और मोर देन 3 एक्सीडेंट पर डे। तो हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है probability x more than 3 और मोर देन 3, हाँ यानी कि आपको probability x greater than और इक्वल टू 3 निकालना है, ठीक है। तो हम Poisson Distribution में रैंडम वेरिएबल x का पीएमएफ लिखेंगे, तो पीएमएफ हो जाएगा probability capital X equal to small x equal to e raise to minus m into m raise to x divide by, देखो यहाँ पर आएगा एक्स फैक्टोरियल। अब इसके बाद जो भी आपको क्वेश्चन पूछ रहा है वो हम फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आपको पूछ रहा है probability x greater than और इक्वल टू 3, हाँ 3 और मोर देन 3 एक्सीडेंट पर डे, तो ये हो जाएगा 1 minus probability x less than 3 लेकर के सॉल्व करना पड़ेगा। So this is same as 1 minus probability x less than 3, तो x लेस देन 3 मीन्स ये हो जाएगा probability x equal to 0 plus probability x equal to 1 आएगा, प्लस आपको लिखना पड़ेगा probability x equal to 2।
तो रैंडम वेरिएबल x का वैल्यू थ्री से कम है, थ्री से कम है मतलब ज़ीरो वन टू आएगा, उसका प्रोबेबिलिटी हम ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा वन माइनस। अब ये पीएमएफ का फॉर्मूला यूज़ करो तो ये हो जाएगा देखो ब्रैकेट में e raise to minus m, m का वैल्यू कितना दिया है देखो, m का वैल्यू है zero point two, e raise to minus m into m raise to x divide by x factorial plus probability x equal to one, e raise to minus m into m raise to यहाँ पर x divide by x factorial means one factorial plus same way e raise to minus m into m raise to x divide by x factorial, formula हमने यूज़ किया। So this is equal to one minus e raise to minus zero point two को हम कॉमन ले सकते हैं ईच टर्म में से, e raise to minus zero point two bracket zero point two raise to zero one होता है, अपॉन जीरो फैक्टोरियल वन आएगा plus zero point two raise to one तो ज़ीरो पॉइंट टू आएगा upon one factorial is one plus देखो यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट टू का स्क्वायर करेंगे तो ज़ीरो पॉइंट टू का स्क्वायर करोगे तो आपको ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर मिलेगा, divide by two factorial is two. देखते हैं क्या होता है ये। So this is equal to one minus e raise to minus zero point two का वैल्यू आपको दिया है क्वेश्चन में zero point three one eight seven, तो लिख दो zero point three one eight seven into देखो ब्रैकेट ये है वन प्लस ज़ीरो पॉइंट टू और ये देखो प्लस आपका ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर को टू से डिवाइड करोगे तो आपको मिलेगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो, ये टू हो जाएगा दिस वे। देखते हैं कितना आता है, one minus zero point three one eight seven into देखो वन प्लस ज़ीरो पॉइंट टू तो वन पॉइंट टू हो जाएगा, वन पॉइंट टू में ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू को ऐड करो, देखो वन पॉइंट टू में हम ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू को ऐड करेंगे तो क्या आएगा two two one point two two हो जाएगा। सो लिख दो आप यहाँ पर वन पॉइंट टू टू हो गया ये दिस वे, मल्टीप्लाई कर दो, so this is one minus, now see one minus हाँ zero point three one eight seven into one point two two, तो जब आप मल्टीप्लिकेशन करोगे तो आपको मिलेगा ये zero point three eight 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 आपको मिलेगा वन फोर दिस वे, ठीक है, ये ज़ीरो पॉइंट है। अब वन में से इसे हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो अप्रॉक्सीमेटली आपको मिलेगा ज़ीरो पॉइंट सिक्स वन वन, ये आपको आंसर मिलेगा। So probability x greater than और इक्वल टू थ्री कितना मिल गया, ज़ीरो पॉइंट सिक्स वन वन मिल गया। ये आपका फाइनल आंसर है, सम सॉल्व हो गया। So my dear student, through this video lecture हमने practical number 18 that is Poisson distribution complete कर दिया है। सो आई होप आज का ये वीडियो लेक्चर आपको अंडरस्टैंड हुआ रहेगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसे लाइक जरूर करना, मैक्सिमम स्टूडेंट्स को शेयर कर देना, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना, सो that मैं जो भी लेटेस्ट वीडियो बनाऊंगा उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। So thanks for being with me, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।